नमस्कार दोस्तों, अज मैं आपको होमियोपैट से जूड़ी एक दिल्चस्प बात बताने जा रहा हूँ आपके घर के आसपास जो धोवी रहता है, वो परते घर से कपड़े ले जाता है, उसे धोगर बिल्कुल सही घर में वो कपड़े फिर पहुचा लिता है कभी आपको सोचकर महसूस होगा कि धोवी इतने सारे कपड़ों को याद कैसे रखता है कि जिस घर से कपड़े ले गया है, कोही कपड़े उस घर में पहुचाना है आपको सोचकर महसूस होगा कि यह बहुत मुश्किल काम है लेकिन उसके लिए यह मुश्किल काम नहीं है उसके पास एक भिलावा नाम का पत्थर होता है जो आपके घर से कपले ले जाने के बाद एक छोटा सा मार्ख पत्ते कपले पर वो लगा देता है जिससे उसके दिमाग में आप बैठ जाती है कि एक कपले उस घर के हैं और वो कपले धूल जाने के बाद वो ठीक वही घर में कपले फिर से पहुचा जाता है तो इसी से जूड़ी हुमिपैथिक में एक दवा है अनाकाडियम जो भिलावा पत्थर से तयार होती है अगर आपके घर के छोटे बच्चे पढ़ा लिखा ठीक से याद नहीं रख पाते हैं उनकी मेमोरी अच्छी नहीं हो उनमें थोड़ी यादावत की कमी हो एक जाम के बाद वो पढ़ा लिखा भूल जाते हैं उस अवस्था में अनाकाडियम तीस नमर की दवा जो घिलावा पत्थर से तयार होती है वो आपकी काफी मदद कर सकती है आप कुछ की दवा प्रियूग करके उसका असर देखें आपके बच्चे जो पढ़ेंगे उनको वो याद रहने लगेगे आप प्रिच्चा के बड़ काफी अच्छा लिखेंगे याद रहेगा तभी तो लिखेंगे इसलिए उन्हें याद में उस बात को रहना बहुत ज़रूरी है अगर आपको मेरा इंफर्मेशन बहुत अच्छा लगा हो तो आप लाइक करें, सेर करें और सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू